बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है फ्रेंड्स, अगर आप उत्तर प्रदेश से अन्य राज्य में जाने के लिए या फिर अन्य राज्य से उत्तर प्रदेश में आने के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था तो आप उसकी स्थिति कैसे देख सकते हैं इस वीडियो में बताऊंगा। और हाँ फ्रेंड्स, इस, इस इसकी स्थिति आप अपने मोबाइल फ़ोन से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में दूंगा कंप्लीट जानकारी। उससे पहले चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी तरीके की वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम करते हैं वीडियो को शुरू। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना कोई सा एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसके लिए आप क्रोम ब्राउज़र, गूगल या कुछ भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको सर्च बार में टाइप करना है jansunwai। आप स्पीक बोल के भी सर्च कर सकते हैं। टाइप करने के बाद आपको सिंपली कर देना है गो या सर्च वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। फ्रेंड्स जैसे ही सर्च करोगे तो इसके बाद यहाँ पर पहला ही ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। इसके बाद आपकी साइट कुछ इस तरीके से खुलेगी यहाँ पर। तो फ्रेंड्स इसको आपको डेस्कटॉप साइड में यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके कर लेना है। फ्रेंड्स अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो ना करें, लेकिन डेस्कटॉप कर लेंगे तो आपकी जो साइट है वो बहुत अच्छे तरीके से दिखेगी, आपकी जो जानकारी है वो पूरी शो होने लगेगी। इसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आवेदन की स्थिति डाउनलोड ई पास, तो आपको सिंपली इसी वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। तो फ्रेंड्स जैसे इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो इसके बाद इस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आवेदन संख्या इंटर करना है और यहाँ पर आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और इसके बाद यहाँ पर आपको दिया हुआ ये जो कैप्चा दिखा रहा है इसको यहाँ पर इंटर कर देना है। फ्रेंड्स आवेदन संख्या आपको कहाँ पर मिलेगी, तो आपने जब रजिस्ट्रेशन किया था तो वहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा। उसके बाद एक फाइनल सबमिट का भी मैसेज आता है तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा, या फिर आपने अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म के जो प्रिंट निकलवाया था वहाँ पर मिल जाएगा। और फ्रेंड्स ध्यान रहे यहाँ पर आपको वही नंबर रजिस्टर्ड करना है जो आपने रजिस्टर्ड किया है। इस तरीके से यहाँ पर आवेदन संख्या लिख लेना है और यहाँ पर मोबाइल नंबर और ये जो कैप्चा दिखा रहा है आपको यहाँ पर लिख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कर देना है सबमिट। जैसे फ्रेंड्स सबमिट करोगे इसके बाद यहाँ पर आपके आवेदन की स्थिति जो है यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपने आवेदन की स्थिति जो देख रहे हैं यहाँ पर पेंडिंग में दिखा रहा है, अभी यहाँ पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर कोई फैसला लिया जाएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर ऐड हो जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ से आप अपनी पूरी डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पर आपने जब आवेदन किया था उस आवेदन की दिनांक दिखा रहा है और यहाँ पर नाम दिखा रहा है, यहाँ पर आयु कितनी है और यहाँ पर मोबाइल नंबर और इसके बाद उत्तर प्रदेश का पता आप यहाँ पर जाना चाहते हैं और अन्य प्रदेश का पता यहाँ पर जहाँ पर आप हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने आवेदन की स्थिति यहाँ पर देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप अपने मोबाइल में ही इसको पीडीएफ के रूप में सेव करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन से कर लेना है सेव। इसके बाद इस तरीके का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर आपको पीडीएफ का ऑप्शन मिल रहा है तो आपको पीडीएफ वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। और यहाँ से इसके बाद हो जाएगा आपके यहाँ पर नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आप इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं। अगर नहीं चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर सेव का ऑप्शन है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने मोबाइल में पीडीएफ के रूप में कर लेना है सेव। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप यहाँ पर अपने आवेदन की स्थिति देख सकते हैं और उसको आप प्रिंट कर सकते हैं या फिर पीडीएफ के रूप में सेव करते हैं, कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि जानकारी अच्छी लगी होगी और फ्रेंड्स जानकारी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में।